वाले हैं फॉर चाइल्ड साइकोलॉजी। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, if a previously learn task impedes a new task which is being learned, this transfer of learning will be. यदि पहले सीखा गया कार्य एक नए सीखे जा रहे कार्य में बाधा उत्पन्न करता है तो अधिगम का यह स्थानांतरण होगा। लर्निंग का टॉपिक आपको याद होगा, हमने लर्निंग का टॉपिक पढ़ा था, उसमें ट्रांसफर ऑफ लर्निंग करके कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा था, अधिगम का स्थानांतरण, ठीक है, जिसमें तीन टाइप्स के बारे में हमने डिस्कशन किया था। एक था पॉजिटिव ट्रांसफर, दूसरा था नेगेटिव और तीसरा था जीरो ट्रांसफर। पॉजिटिव में हमने क्या बोला था कि जब पुराना सीखा हुआ नए सीखने में हमारी क्या करता है, सहायता करता है, तो वो होगा पॉजिटिव ट्रांसफर। और सम टाइम जो पुराना सीखा है वो नए, जो भी हम नया सीख रहे हैं उसमें बाधा उत्पन्न करता है, उसमें हिंड्रेंस क्रिएट करता है, है ना, तो उसे हम किसका नाम देते थे, नेगेटिव ट्रांसफर का। और एक चीज हमने पढ़ी थी कि जब पुराना जो है और नया जो भी हम अभी, अ, सीख रहे हैं उसमें कोई लिंक ही ना हो, मतलब कोई ट्रांसफर हो ही ना, तो वो कहलाता था जीरो ट्रांसफर ऑफ लर्निंग, ठीक है। ये सारे कॉन्सेप्ट हमने पढ़े थे। तो यहाँ पे बोला कि पिछला जो सीखा है वो नए सीखे जा रहे में बाधा उत्पन्न करता है, तो इस तरह का जो ट्रांसफर है वो क्या कहलाएगा, इस तरह के ट्रांसफर को हम नाम दे देंगे नेगेटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग, ठीक है। तो राइट आंसर है हमारा नकारात्मक नेगेटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a stage of Freud psychosexual development. Sigmund Freud की हमने एक थ्योरी पढ़ी थी, थ्योरी का नाम था साइकोसेक्सुअल, या जिसका एक और नाम क्या था, साइको एनालिटिकल थ्योरी, ठीक है, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत या मनोलैंगिक सिद्धांत, जिसमें टोटल फाइव स्टेजेस के बारे में उन्होंने बात की थी, जिसमें पहली स्टेज थी ओरल स्टेज, दूसरी स्टेज थी एनल स्टेज, तीसरी स्टेज का नाम था जो यहाँ पे नहीं दे रखी है फैलिक स्टेज, चौथी स्टेज थी लेटेंसी और पांचवी स्टेज का नाम था जेनिटल अवस्था, ठीक है। तो इसमें बाकी सारी तो है ऑप्शन में, ये जो प्री ऑपरेशनल स्टेज पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दे रखी है, ये एक्चुअली किसने दे रखी है, ये पियाजे की स्टेज है, पियाजे की कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जो हम पढ़ते हैं, उसमें हमने इस थ्योरी, अ, उस थ्योरी में हमने ये स्टेज पढ़ी थी, है ना, उनकी सेकंड स्टेज का नाम था। तो हमारा राइट आंसर इस केस में आ जाएगा प्री ऑपरेशनल स्टेज। ये जो नॉट है इसका ध्यान रखा करो, अदरवाइज हमारा जो क्वेश्चन है वो क्या हो सकता है, गलत हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which schedule of reinforcement is most effective. अगर आपने मेरी क्लास अटेंड की होगी जिसमें स्किनर की जो थ्योरी थी, कौन सी, Operant Conditioning Theory, उसे डिटेल में मैंने डिस्कस किया था, वो एक बार ज़रूर देख लेना, काफ़ी काम की क्लास है वो भी आपकी।
तो स्किनर ने कौन सी थ्योरी दी थी? क्रिया प्रसूत का सिद्धांत दिया था, जिसमें उन्होंने रीइंफोर्समेंट पुनर्बलन के बारे में बात की। रीइंफोर्समेंट या पुनर्बलन क्या था? को एक ऐसी चीज जो हमें प्रोत्साहित करती है, एनकरेज करती है किसी भी तरह का रिस्पॉन्स देने के लिए, उसे स्किनर ने क्या कहा था? रीइंफोर्समेंट का नाम दिया था, पुनर्बलन कहा था, जिसके उन्होंने दो टाइप बताए थे, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। और साथ में उन्होंने क्या बोला था कि ये जो रीइंफोर्समेंट है, मतलब बच्चे का पुनर्बलन कब करना है, कब उसे प्रोत्साहित करना है, इसके लिए उन्होंने क्या बात कही थी? इसके लिए उन्होंने एक शेड्यूल बनाया था, एक अनुसूची बनाई थी, है ना। और उसमें, उस अनुसूची में उन्होंने दो प्रकार दिए थे, एक को नाम दिया कॉन्टिन्यूअस रीइंफोर्समेंट का और दूसरे को नाम दिया था इंटरमिटेंट या पार्शियल अनिरंतर का, है ना। फिर ये जो इंटरमिटेंट था, इसके आगे दो टाइप हमने पढ़े थे, एक को बोला था हमने रेशियो शेड्यूल, अनुपात, और दूसरा था इंटरवल शेड्यूल, अंतराल। फिर इन दोनों के भी आगे दो दो टाइप थे, फिक्स एंड वेरिएबल, इसके भी फिक्स एंड वेरिएबल, उसको देख लेना एक बार, ठीक है। तो उसमें मैंने ये भी आपको बताया था कि मोस्ट इफेक्टिव कौन सा है, क्योंकि स्किनर ने एक्सपेरिमेंट किए थे, रैट एंड पिजन पे एक्सपेरिमेंट इन्होंने किए थे, तो इन्होंने ये शेड्यूल बनाने के लिए भी एक्सपेरिमेंट का यूज किया था, ऐसे मनगढ़ंत नहीं बनाए थे। तो जब इन्होंने ये डिफरेंट शेड्यूल जो थे, अनुसूचियां यूज की रीइंफोर्समेंट की, कॉन्टिन्यूस का भी यूज किया, पार्शियल का भी यूज किया, रेशियो, इंटरवल, तो इन्होंने देखा कि जहाँ पे रिस्पॉन्स जो है वो फास्ट आता है और एक्सटेंशन जो है वो स्लो होता है, वो कौन सा केस आ जाता है? वो केस था वेरिएबल रेशियो का। कॉन्टिन्यूअस की जगह हमेशा हम प्रेफरेंस किसको देते हैं? इंटरमिटेंट को, और इंटरमिटेंट में भी जो वेरिएबल वाले हैं, है ना, वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, उनमें वो क्या करवा सकते हैं, रिस्पॉन्स फास्ट दिलवा सकते हैं और उनका एक्सटेंशन रेट जो है वो स्लो होता है। तो फिक इनमें भी आगे चले जाएं, मतलब अगर हम, तो आप फिक्स वाला ना चूज करके आप कौन सा चूज करोगे हमेशा? वेरिएबल। रीजन क्या है? क्योंकि चीज़ें जब फिक्स होती हैं या कॉन्टिन्यूटी में मिलती हैं तो बच्चा हैबिचुअल हो जाता है, वो अपने अकॉर्डिंग काम करता था। जैसे स्किनर के एक्सपेरिमेंट के केस में रैट तभी लीवर को प्रेस करता था जब उसे फूड चाहिए होता था, तब नहीं जब स्किनर चाहता था कि वो रिस्पॉन्स दे, ठीक है। तो हमेशा कॉन्टिन्यूअस और इंटरमिटेंट में अगर आपको चूज करना पड़े, आप इंटरमिटेंट अनिरंतर चूज करो, और उसमें भी अगर आगे पूछा, जैसे इस क्वेश्चन में पूछा था, तो वेरिएबल वाला आप चूज करो। I hope ये क्लियर हो गया आपको। बाकी वो क्लास स्किनर की थ्योरी वाली क्लास भी एक बार ज़रूर देख लेना, मैं उसका लिंक ये करूँगी कि डिस्क्रिप्शन में एक बार शेयर भी कर दूंगी, है ना, वहाँ से चेक कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the fact that fish can not fly.
and owls can not learn to swim is an indication of. मछलियां उड़ नहीं सकती हैं, उल्लू तैर नहीं सकते हैं, है ना। ये किस पे बेस्ड है, किस तरह की इंडिकेशन है? क्या लैक ऑफ एडिक्वेट इन्फोर्समेंट है, क्या उपयुक्त पुनर्बलन उन्हें नहीं मिल रहा है, या एक्सपीरियंस नहीं है, वेरी गुड इवनिंग, या उनको अनुभव की कमी है, या लेजी है वो बहुत कि नहीं यार हमसे नहीं उड़ा जाता, फिश बोल रही है कि मैं नहीं उड़ सकती, या उल्लू बोल रहा है मैं स्विम नहीं कर सकता, वो लेजी है। या फिर ये अफेक्ट है बायोलॉजिकल लिमिट्स का ऑन लर्निंग, अधिगम पर जैविक सीमाओं का प्रभाव होता है। क्या लगता है आपको क्या कारण होगा इन चारों में से? नॉर्मली हम बात करते हैं ना बच्चे के लिए कि बच्चे का बच्चा यार लेजी है, या वो इंटरेस्ट नहीं लेता है, वो उसका ध्यान कहीं और रहता है, या हम ही उसे रीइंफोर्स नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे रीजन बिल्कुल सही है, बायोलॉजिकल लिमिट्स भी तो है ना हमारी कुछ, ठीक है। कोई मैथ्स में अच्छा हो सकता है, कोई ड्राइंग में अच्छा हो सकता है, कोई किसी और चीज में अच्छा हो सकता है। हम ये बोले कि सारे लोग एक ही चीज में अच्छे हों, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना। मतलब सबसे सेम एक्सपेक्टेशंस भी नहीं रख सकते, क्योंकि वो हमारी जैविक सीमाएं हैं, हम बाय बर्थ कुछ लिमिट्स हैं हमारे अंदर और वो एज इट इज ही रहती हैं, ठीक है। क्लियर ये चीज? ओके, तो बिल्कुल सही आपका आंसर, राइट आंसर है फोर्थ। नेक्स्ट है the concept of shaping has been given by. Shaping की संकल्पना किसने दी है बताओ, किसके द्वारा दिया गया है ये कॉन्सेप्ट? थॉर्नडाइक, पावलोव, स्किनर या नन ऑफ दिस, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा इसका राइट आंसर? तो बच्चे को शेप करते हैं हम, ढालते हैं, जैसे रैट से रिस्पॉन्स देना सिखाया था स्किनर ने, है ना। नहीं, मेनली जो कॉन्सेप्ट है वैसे थॉर्नडाइक से आया है, बट थॉर्नडाइक ने शेपिंग के बारे में, संकल्पना के बारे में बात ना कर कर उन्होंने ट्रायल एंड एरर के बारे में एक्चुअली बात की थी और उसे ही आगे जो बढ़ाया वो स्किनर थे, ठीक है। तो मेनली ये जो शेपिंग वाला कॉन्सेप्ट है ये किसने दिया था? ये स्किनर का कॉन्सेप्ट आ जाता है हमारा, है ना। स्किनर भले इन्फ्लुएंस थॉर्नडाइक से थे, बट शेपिंग का मेन कॉन्सेप्ट जो है, क्योंकि कंडीशनिंग की बात स्किनर ने की है ना, थॉर्नडाइक ने तो ट्रायल एंड एरर की बात की थी, कंडीशनिंग की बात करने वाले पावलोव और स्किनर हैं। और स्किनर ने मेनली बोला कि रीइंफोर्समेंट का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, बिहेवियर को मॉडिफाई कर सकते हैं, पॉजिटिव चेंजेस ला सकते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे हमारा होगा स्किनर। नेक्स्ट सिक्स का बताओ।
According to Sheldon which of the following is not the type of personality. Sheldon की थ्योरी ऑफ पर्सनैलिटी हमने पढ़ी है, जिसमें उन्होंने तीन टाइप के बारे में बात करते थे। वो एक को नाम दिया था उन्होंने एंडोमॉर्फ का, दूसरे को मीजोमॉर्फ और तीसरा एक्टोमॉर्फ, याद है आपको? और इनका जो ये थ्योरी थी पर्सनैलिटी की, ये किस तरह का मॉडल था? फिजियोलॉजिकल या मॉर्फोलॉजिकल मॉडल बोला जाता है। मतलब इन्होंने पर्सनैलिटी को, व्यक्तित्व को किससे जोड़ा था? बॉडी टाइप से जोड़ा था कि कोई मोटा है या पतला है, फिट एंड फाइन बॉडी है तो उसकी पर्सनैलिटी कैसी होगी, है ना, उससे रिलेट किया था ना इन्होंने। तो इन्होंने ये तीनों टाइप तो दिए हैं, बट एस्टोमॉर्फ ये कोई नाम नहीं था इनकी कॉन्सेप्ट में, इनकी थ्योरी में, ये टाइप इन्होंने पर्सनैलिटी का नहीं दिया है, ठीक है। शेल्डन से क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लेते हैं कि किस तरह का मॉडल है, तो याद रख लेना फिजियोलॉजिकल या मॉर्फोलॉजिकल, शारीरिक संरचना पर आधारित था इनका ये व्यक्तित्व का सिद्धांत। बिल्कुल सही है आपका आंसर। नेक्स्ट बताओ, which of the following is not the psychoanalytic method of personality measurement. ये भी पर्सनैलिटी से ही है क्वेश्चन, और यहाँ पे तीन मेन टाइप हम पढ़ते हैं, projective, subjective and objective. Previous class में भी हमने ये चीज डिस्कस की थी। और चौथा टाइप आ जाता है एक साइको एनालिटिकल मेथड। तो इसमें नॉट पूछा है कि साइको एनालिटिकल मेथड में क्या होता है। जैसे प्रोजेक्टिव में तो मैंने बोला था कि सामने कुछ ऐसी सिचुएशंस प्रोजेक्ट की जाती हैं जिसके आधार पर हमारे अनकॉन्शियस माइंड में जो थॉट्स हैं या हिडन डिजायर्स हैं वो बाहर आ सकें। सब्जेक्टिव में जो सब्जेक्ट होता था, जो पर्सन था, उसी से डायरेक्टली पूछ लिया जाता है उसके बारे में या उसके क्लोज वन से। ऑब्जेक्टिव में एक्सटर्नल कंडक्ट किया जाता है पर्सनैलिटी को जानने का। और ये जो साइको एनालिसिस है, क्योंकि साइको एनालिसिस मेथड किसका मेथड है, सिगमंड फ्रायड का ही ये मेथड है। तो उन्होंने क्या बोला था कि उन्होंने मेनली किसके बारे में बात की, लिबिडो वगैरह के बारे में बात की, अनकॉन्शियस, कॉन्शियस माइंड, है ना, इड ईगो, सुपर ईगो, इन सारी चीज़ों के बारे में बात की। तो यहाँ पे भी क्या किया जाता है, हमारे मन में क्या विचार हैं उनको हमारे ड्रीम्स वगैरह के द्वारा या एक वर्ड को दूसरे वर्ड से कनेक्ट करके इस तरह से बाहर निकालने की कोशिश की जाती है। हिप्नोटिज्म वगैरह भी इसी के अंडर आ जाता है, ठीक है। तो वर्ड एक फ्री एसोसिएशन मतलब क्या किया यहाँ पे, किसी वर्ड या सेंटेंस को दूसरे से जोड़ना, सेम वही है वर्ड एसोसिएशन भी, और ड्रीम एनालिसिस, ये सारे मेथड साइको एनालिटिकल मेथड हैं। ये जो इंटरव्यू विधि है, साक्षात्कार विधि है, ये साइको एनालिटिकल के अंदर नहीं आता है। कल भी मैंने आपको ये एग्जाम्पल दिया था कि इंटरव्यू जो है, साक्षात विधि जो है, इसमें क्या किया जाता है, वन ऑन वन सेशन रहता है ना, इसमें डायरेक्टली जो पर्सन है उससे पूछा जाता है, हाँ जी अपने बारे में बताइए, ठीक है, आपको क्या पसंद है क्या ना पसंद है, है ना, डायरेक्टली पर्सन से ही पूछा जाता है उसके बारे में। तो ये साइको एनालिटिकल नहीं है, बाकी सारे हैं। तो राइट आंसर है यहाँ पे हमारा इंटरव्यू।
नेक्स्ट बताओ, the tendency of a pre operational child to focus on one aspect of a situation neglecting other aspect has been termed by पियाजे as. पियाजे की कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी पढ़ी है ना, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत पढ़ा है आप लोगों ने, ठीक है। तो उसमें चार स्टेजेस पढ़ी थी। एक स्टेज थी प्री ऑपरेशनल, दो से सात साल का जो एज पीरियड है, इसे टॉय एज या टॉय स्टेज भी कहा जाता है। इस स्टेज में बच्चे के अंदर एक कैरेक्टरिस्टिक एक गुण होता है कि वो एट ए टाइम सिर्फ एक ही चीज पर फोकस कर पाता है, किसी बात का एक ही पहलू समझ पाता है, बाकी पहलुओं पर ध्यान नहीं दे पाता है। जैसे आप क्या कर पाते हो, अभी हो सकता है आप क्लास भी अटेंड कर रहे हो, साथ में खाना भी खा रहे हो, साथ में कोई और चीज़ भी कर रहे हो, मतलब अलग अलग जगह फोकस्ड हो आप at the same time. But बच्चा प्री ऑपरेशनल स्टेज में ऐसा नहीं कर पाता है, और इस चीज़ को किसका नाम दिया जाता है, बता सकते हो? ओके, ग्रामर के ना एग्जाम का कौन सी डेट को है आपका? तो इस ये जो करेक्टरिस्टिक है इसे किसका नाम दिया जाता है? सेंट्रेशन, केंद्रीकरण, जो कि अगली वाली स्टेज जो कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है, उसमें गायब हो जाती है। और उस चीज को फिर उस केस में हम किसका नाम देते हैं? डीसेंट्रेशन। मतलब एट ए टाइम अब बच्चा मल्टीपल चीजों पे फोकस कर पाता है। ओके, फिफ्टीन से ना, चलो एक दो दिन में लाऊंगी मैं उसकी एमसीक्यू भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, which of the following is a method to teach autistic children? Autistic children या स्वलीनता युक्त बच्चे, ऑटिज्म के बारे में हम पढ़ते हैं ना, जिसे ऑटिज्म को एक और नाम से जाना जाता है, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर या सिंपली ऑटिज्म, स्वलीनता के नाम से जिसे जाना जाता है, जहाँ पे बच्चे का बिहेव करने का तरीका अलग है, चीज़ों को देखने का तरीका अलग है, चीज़ों को समझने का तरीका अलग होता है, कम्युनिकेशन स्किल लैक करता है बच्चा, ठीक है, आई कांटेक्ट नहीं करता है, ये सब कुछ किससे रिलेटेड है? ऑटिज्म से, स्वलीनता से रिलेटेड है। तो कोई अगर ऐसा बच्चा है उसको पढ़ाने के लिए किस तरह की विधि का आप यूज़ करोगे? ब्रेल तो आपको पता है किसके लिए यूज़ की जाती है, या टेलर फ्रेम, ये ब्लाइंड बच्चों के लिए यूज़ की जाती है ना। ब्रेल में सिक्स पॉइंट्स का यूज़ करते हैं, याद रखना है, सिक्स पॉइंट्स होते हैं इसमें, और उनको टच करके बच्चा पढ़ता है, ठीक है। जबकि टेलर फ्रेम में मेनली मैथ्स वगैरह रिलेटेड जो भी चीज़ें उनको सिखाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। नहीं, थर्ड नहीं है इसका आंसर, ये भी ब्लाइंड के लिए, ऑटिस्टिक चिल्ड्रन के लिए नहीं है। ऑटिस्टिक के लिए हम किसका यूज़ करते हैं? पी ई सी एस, जिसकी फुल फॉर्म है Picture exchange communication system. मतलब अब जैसे मैंने बोला ना कि ये बच्चे अच्छे से कम्युनिकेट भी नहीं कर पाते हैं, तो बातचीत करने के लिए या अपने थॉट्स को समझाने के लिए पिक्चर्स का यूज़ करते हैं यहाँ पे बच्चे, है ना, पिक्चर्स का सहारा लिया जाता है। मतलब आप इसे ऐसे समझ लो कि बच्चे के सामने कुछ पिक्चर्स प्रेजेंट की जाती हैं और बच्चे के माइंड में क्या चल रहा है, जैसे उसे भूख लग रही है तो एक पिक्चर में कुछ इमेज बनी होगी तो उसको टच करेगा उसकी तरफ या इशारा करेगा बच्चा, है ना, और उससे हम समझेंगे कि बच्चे के माइंड में क्या चल रहा है। तो ये जो एक तरह का वो कम्युनिकेट नहीं कर पाता है बच्चा अच्छे तरीके से, तो कम्युनिकेशन के लिए पिक्चर या वर्ड्स या फोटोग्राफ्स वगैरह का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे हमारा होगा वन, ठीक है। बाकी किसके लिए है? बाकी ब्लाइंड चिल्ड्रन के लिए आते हैं, जो बाकी ऑप्शन दे रखी, ठीक है। नेक्स्ट का आंसर करो, ये याद रख लो, इसे भी नोट कर लो साथ में ना। ब्रेल भी ब्लाइंड के लिए है और ये भी ब्लाइंड बोल दो या विजुअली डिसेबल्ड बोल दो, अंधता से ग्रसित जो बच्चे होते हैं। टेलर फ्रेम का मेनली यूज मैथ्स को बढ़ाने के लिए किया जाता है। ये भी मुझे याद नहीं है किस पेपर में आया था, पर एक पेपर में आया हुआ है कि जो ब्लाइंड बच्चे हैं या विजुअली डिसेबल्ड बच्चे हैं उनको पढ़ाने के लिए किसका यूज़ करते हैं, तो टेलर फ्रेम का यूज़ करते हैं, ठीक है। और ब्रेल के बारे में तो आपको पता ही होगा। नेक्स्ट का आंसर करो। Which of the following may act as a primary reinforcer? ये सारे ही पुनर्बलक हैं, रीइंफोर्सर हैं, बट इनमें से एक जो है वो किस तरह का रीइंफोर्सर है? प्राइमरी रीइंफोर्सर है, ठीक है। अब इसके लिए आपको पता भी होना चाहिए ना प्राइमरी होता क्या है, सेकेंडरी क्या होता है। प्राइमरी रीइंफोर्सर मेनली बोला जाता है आ, हमारी जो सर्वाइवल नीड्स हैं एक्चुअली या बेसिक नीड्स जो हैं उन्हें कहा जाता है प्राइमरी रीइंफोर्सर, मूलभूत आवश्यकताएं। आपको याद है मोटिवेशन की थ्योरी पढ़ी थी हमने एक मैस्लो की, उसमें बेसिक नीड्स रोटी कपड़ा मकान, है ना, ये प्राइमरी रीइंफोर्सर के अंडर आते हैं। तो अब देख लो, नोट कर लो और ये ऐसे पॉइंट नोट करके रख लिया करो, लास्ट में नहीं याद रहेगा आपको ये। सिर्फ ऐसा नहीं कि जो क्वेश्चन है वो अटेंड किए, सिर्फ कॉपी पेन लेके बैठा करो, जो कुछ नया सीखते हो उसको नोट कर लिया करो। सारी चीज़ें जो एग्जैक्ट आपके टॉपिक है ना उनमें नहीं मिलती हैं, कुछ ऐसे छोटे छोटे टॉपिक भी होते हैं जो क्वेश्चन के थ्रू ही हमारे कवर होते हैं।
बताओ, बता दिया मैंने प्राइमरी रीइंफोर्सर किसे कहते हैं। हमारी जो बेसिक नीड्स को सेटिस्फाई करने वाली चीजें होती हैं वो सारी चीजें प्राइमरी रीइंफोर्सर कहलाती हैं, प्राथमिक पुनर्बलक। तो इसमें देख लो अब प्रेज क्या ऐसी चीज है, प्रेज तो हमारी एक तरह एस्टीम नीड्स में आ जाएगा, है ना, कि भाई कोई दूसरा हमारी प्रेज करे या वेरी गुड बोल ले। बट इसमें एक चीज ऐसी है बिस्किट, जो हमारी किस जरूरत को पूरा करता है, हमारी हंगर ड्राइव को पूरा करता है, खाना है एक तरह का ही, ठीक है, और फूड हमारी क्या है, बेसिक नीड है। तो राइट आंसर हमारा यहाँ पे आ जाएगा बिस्किट। समझ गए इस बात को? नेक्स्ट बताओ, dysgraphia is a type of. Dysgraphia क्या है? डिस्ग्राफिया के बारे में तो आप सबने पढ़ा है, इसका आंसर तो आप सारे कर लोगे। डिस्ग्राफिया एक तरह का क्या है, लोकोमोटर डिसेबिलिटी है, विजुअल इंपेयरमेंट है, मेंटल रिटार्डेशन है, या फिर लर्निंग डिसेबिलिटी है। क्या कहेंगे हम डिस्ग्राफिया को? क्या है डिस्ग्राफिया? हम्म, लर्निंग डिसेबिलिटी, अधिगम अक्षमता। और कैसी है? राइटिंग डिसऑर्डर है, लेखन विकार है ये, बच्चा लिख नहीं पाता है इसमें, ठीक है, लिखने में डिफिकल्टी आती है। डिसलेक्सिया में रीड करने में, डिसग्राफिया में लिखने में डिफिकल्टी फेस करता है बच्चा, ठीक है, और हैं दोनों ही लर्निंग डिसेबिलिटी, अधिगम अक्षमताएं हैं। नेक्स्ट बताओ, who among the following first gave the theory of moral development? मतलब इन तीनों ने ही मोरल डेवलपमेंट की थ्योरी दी है, सबसे पहले इन तीनों में से किसने दी है वो आपको बताना है। फटाफट करो आंसर, बताओ। तो सबसे पहले जो दी थी वो किसने दी है? प्याजे ने। प्याजे से इन्फ्लुएंस हुए कोहलबर्ग, और कोहलबर्ग को आगे क्रिटिसाइज किया गिलिगन ने। तो ये इनका सीक्वेंस है, पहले प्याजे, फिर कोहलबर्ग, फिर गिलिगन। नेक्स्ट है ability of class grouping develops during. Class grouping की जो एबिलिटी है वो कब बच्चे में आ जाती है, मतलब ग्रुपिंग कर पाता है, क्लासिफिकेशन कर पाता है, जैसे ये एनिमल्स हैं, ये सारे प्लांट्स हैं, ये कुछ और है, है ना, सेम चीजें, क्लास क्लासिफिकेशन वर्गीकरण जब कर पाते हैं तो ये कौन से स्टेज में बच्चा कर पाता है? ये कर पाता है कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज में। Classification, conservation, order, weight, ratio, proportion, ये सारी चीजें बच्चा कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज में कर पाता है सात से ग्यारह साल में। और इस स्टेज को एक और नाम भी दिया जाता है, इसे गैंग एज कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट का बताओ, फोर्टीन का।
A child says mama today the sun is sad, it indicates which of the following limitation of pre operational stage. Pre operational stage कौन सी स्टेज थी? सेकेंड स्टेज, दो से सात साल का बच्चा जो है तो वो क्या करता है, सन को देख के बोलता है कि वो सैड है, मतलब वो क्या कर रहा है, सन को एक लिविंग समझ रहा है, लिविंग की तरह ट्रीट करता है। जैसे हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, हम हंसते हैं, रोते हैं, दुखी होते हैं, खुश होते हैं, तो वैसे वो सन के साथ भी वैसे ट्रीट कर रही है कि वो भी सैड है या वो खुश है। तो इस चीज़ को क्या कहा जाता है, जब एक तरह से नॉन लिविंग को लिविंग ही समझे बच्चा, लिविंग की तरह ही ट्रीट करे, इसे कहा जाता है जीववाद या एनिमिज्म। ईगोसेंट्रिज्म है मतलब बच्चा सेल्फ सेंटर्ड है, सिर्फ अपने तक केंद्रित होता है, अपने बारे में ही सोच पाता है, ठीक है। Next, according to cognitive development theory of पियाजे, in which of the following process children either modify or form a new schema based on new experience. पियाजे की थ्योरी के हम कंपोनेंट्स तत्व पढ़ते हैं, जिसमें उन्होंने किसके बारे में, एक स्कीमा के बारे में बात की थी, एसिमिलेशन, अकोमोडेशन, ये दोनों किसके अंडर आ जाते हैं, अडेप्टेशन, अनुकूलन के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। कंडीशनिंग के बारे में इन्होंने बात नहीं की थी। तो एक में इन्होंने बोला कि यहाँ पे जैसे बच्चा एसिमिलेशन में क्या करता है, कैट को देख के भी उसे डॉग ही बोल सकता है, क्योंकि कैट का ही स्कीमा बच्चे के माइंड में है, वो तो है एसिमिलेशन। तब हमें ज़रूरत पड़ती है कि हम जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्कीमा है उसमें कुछ चेंजेस करें, उसमें बदलाव करें या उसमें कुछ एड ऑन करें, ठीक है। और सम टाइम वो क्या होता है, टोटली फेल हो जाता है किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तब हमें ज़रूरत पड़ती है कि हम जो स्कीमा है उसे मॉडिफाई कर दें और नया स्कीमा बना दें, नए एक्सपीरियंस के बेसिस पे या नई प्रॉब्लम को फिट करने के लिए, नई प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। और इस प्रोसेस को किसका नाम दिया जाता है, अकोमोडेशन का नाम, ठीक है, समझन कहा जाता है इसे। नेक्स्ट है, according to Vygotsky the upper limit of task that a learner can successfully perform with the assistance of a more competent individual is termed as. Vygotsky ने भी कंपोनेंट्स दिए थे, एक इन्होंने जेडपीडी के बारे में बात की थी, एक स्कैफोल्डिंग मचान के बारे में इन्होंने बात की थी, और तीसरा एमकेओ मोर नॉलेजेबल अदर के बारे में इन्होंने बात की थी। जेडपीडी में इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था कि यहाँ पे जो आपका एक्चुअल लेवल है, जिसे लोअर लेवल कहा जाता है, वहाँ से आप अपने पोटेंशियल लेवल तक पहुँच सकते हो, जिसे हायर लेवल कहा जाता है। ज-, कब? जब दूसरा कोई आपसे अधिक जानकार आपकी हेल्प कर देगा, आपकी मदद कर देगा, है ना। और ये जो बीच का गैप है, जोन है, उसे जेडपीडी कहा था। बट क्वेश्चन यहाँ नहीं पू-, ये नहीं पूछा है आपसे। क्वेश्चन क्या पूछा है कि जो upper limit learner successfully perform करता है या अचीव करता है, ठीक है, उसे क्या कहा जाता है।
तो वो हायर लेवल जो अचीव हुआ एक्चुअली वो है लेवल ऑफ पोटेंशियल डेवलपमेंट। ठीक है, बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन का जेडपीडी आंसर कर देते हैं, जेडपीडी इसका आंसर नहीं होगा, इसका आंसर होगा लेवल ऑफ पोटेंशियल डेवलपमेंट। ठीक है, और इसके अलावा अगर स्कैफोल्डिंग पूछे तो यहाँ हायर लेवल तक पहुँचने के लिए जो आपको हेल्प या हिंट मिला, सपोर्ट मिली, उसी के लिए उन्होंने टर्म यूज की है स्कैफोल्डिंग, और जिसने आपको स्कैफोल्ड किया वो है M K O, more knowledgeable other. ठीक है, नेक्स्ट बताओ, नेक्स्ट का क्या होगा? Which term refers to extra cues designed to increase the chances of a student's providing the correct answer to a question? यहाँ पे क्या बोला गया, निम्न में कौन सा पद का तात्पर्य एक विद्यार्थी के सही उत्तर की संभावना को बढ़ाने वाले संकेतों से है। समटाइम क्या होता है ना, बच्चा, बच्चे से आपने कुछ क्वेश्चन पूछा तो हो, हो सकता है कि वो आंसर तक पहुँच नहीं पा रहा है, कुछ थोड़ी बहुत एरर कर दे रहा है, आप वो एक हिंट उसे कुछ देते हो, हेल्प करते हो एक तरह से कि बच्चा सही आंसर तक पहुँच पाए, कुछ एक्स्ट्रा क्विज या फिर एक्स्ट्रा क्यू या फिर एक्स्ट्रा हिंट दे देते हो। ठीक है, तो उसे क्या इसका नाम दिया जाता है, उसे नाम दिया जाता है प्रॉम्प्ट का। याद रखना है, क्वेश्चन भी काफी बार पूछा जाता है, प्रॉम्प्ट कहते हैं जो भी एक्स्ट्रा हिंट एक्स्ट्रा क्यू हम देते हैं वो है प्रॉम्प्ट। ठीक है, next, modelling is based on, modelling किस पर आधारित होती है? Classical conditioning, operant, social, trial and error. Classical conditioning तो किसकी थ्योरी है? पावलोव। पावलोव ने तो बोला एक स्टिमुलस को दूसरे से रिप्लेस करो, डॉग पे एक्सपेरिमेंट किया। ऑपरेंट कंडीशनिंग में स्किनर ने रैट पे, पिजन पे एक्सपेरिमेंट किया और इन्होंने रीइंफोर्समेंट के बारे में बात की थी। ट्रायल एंड एरर जो है वो थॉर्नडाइक का कॉन्सेप्ट है, जिसमें इन्होंने बोला कि धीरे धीरे एफर्ट करते हैं अगर हम तो बच्चा सीख जाता है। ठीक है, तो इसमें मॉडलिंग किस पे बेस्ड है ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया है। तो मॉडलिंग का क्वेश्चन अगर हमसे पूछा गया है तो मॉडलिंग जो कॉन्सेप्ट था वो किसका था? ये था बेंडूरा का कॉन्सेप्ट। बेंडूरा ने क्या कॉन्सेप्ट दिया था? बेंडूरा ने बोला कि बच्चा दूसरों को देखकर सीखता है, इमिटेशन या नकल के द्वारा या ऑब्जर्वेशन से सीखता है। मॉडलिंग मतलब जैसा अडल्ट करते हैं उनको देखकर ही हम सीखते हैं। और ये कॉन्सेप्ट इन्होंने अपनी सोशल लर्निंग या सोशल कॉग्निटिव थ्योरी में दिया था। कॉग्निटिव साइकोलॉजिस्ट थे तो इसलिए सोशल कॉग्निटिव थ्योरी भी कह देते हैं। सोशियो कल्चरल थ्योरी एक अलग है, वो वाइगोत्स्की का कॉन्सेप्ट था। ये सोशियो सोशल लर्निंग थ्योरी या सोशल कॉग्निटिव थ्योरी भी इसे बोला जाता है, ये बेंडूरा का कॉन्सेप्ट था। ठीक है, तो इस बात का आप लोग ध्यान रखना। नेक्स्ट है, Albert Bandura is known for his theory अब यही same Albert Bandura Canadian psychologist थे, याद रखना है आपने। इनकी थ्योरी को ऑब्जर्वेशनल थ्योरी के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें इन्होंने फोर स्टेजेस के बारे में बात की थी कि चार स्टेजेस के थ्रू बच्चा ऑब्जर्व करता है, लर्न करता है। और लर्न कैसे, जैसा वो दूसरों को करते हुए देखेगा वही सीखता है वो, मतलब मॉडलिंग ऑफ बिहेवियर करता है। तो किसके लिए जाने जाते हैं ये, अभी पीछे बताया सोशल लर्निंग के लिए। साइकोसेक्सुअल तो किसका कॉन्सेप्ट है, फ्राइड की थ्योरी है, है ना। तो इन्होंने सोशल लर्निंग के बारे में बात की थी, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, autism was first described by. Autism पीछे जो स्वलीनता के बारे में हमने बात की कि जिसमें बच्चे का लर्निंग स्टाइल डिफरेंट हो सकता है, कम्युनिकेशन स्किल में लैक करता है, आई कांटेक्ट नहीं करता है, बेसिक सी चीज़ें भी समझ नहीं पाता है, ठीक है, उसे ऑटिज्म कह देते हैं हम, या A S T autism spectrum disorder कह देते हैं। तो ये जो टर्म है ये पहली बार किसने दी थी, किसने दी थी? कैनर ने, डाउन ने, स्किनर ने या सिगमंड फ्रायड ने? किसने दी थी ये टर्म पहली बार, बताओ। तो ये जो टर्म है ये पहली बार दी थी हम्म, कैनर ने, ठीक है। ट्वेंटी का राइट आंसर होगा वन। तो चलो आज के लिए बस इतना ही करेंगे। तो देख लेना इसमें आज की क्लास में कई नए कॉन्सेप्ट भी हमने देखे हैं, तो उनको देख लेना, नोट कर लेना, सारे नए पॉइंट्स अपने नोट कर लिया करो, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. और बाकी भी जो भी आपकी क्लास की डिमांड है, आई विल ट्राई कि मैं जल्दी ही लेकर आऊँ उनको भी, ठीक है। Bye bye, take care.